चार मेटल की आइडेंटिकल शीट्स है S one S two S three and S four और इनकी जो बीच की डिस्टेंस है मतलब इनकी side a दे रखी है और इनके बीच की distance d दे रखी है और इनकी कैपेसिटेंस दे रखी है C naught epsilon naught A square by D. हमें यह बताना है कि जब इन चारों को इस तरीके से कनेक्ट करते हैं, जैसा कि ऑप्शन में लिखा गया है, तो इनकी कैपेसिटेंस कितनी कितनी होती है। हम सोचते हैं कि अगर फर्स्ट ऑप्शन पे विचार करते हैं, जैसे ये वाली प्लेट एस वन है, फिर S two, then S three और एस फोर, इस तरीके से चारों प्लेट्स को रख रखा है और फिर ये क्या रखा है capacitance between S one and S four. So S one और एस फोर के बीच में हमें कैपेसिटेंस पता करनी है, तो हम इसके बीच में एक इमेजिनरी बैटरी लगा देते हैं। और जबकि ये क्या रखा है with S two and S three not connected, यहाँ पर एस टू एस थ्री को कनेक्ट नहीं कर रखा है, तो हम ये समझ सकते हैं कि बैटरी इधर इस वाली प्लेट को पॉजिटिव चार्ज सप्लाई करेगी और उतनी ही क्वांटिटी में इस वाली प्लेट पर नेगेटिव चार्ज आएगा, इधर वाली प्लेट पर पॉजिटिव, अगेन इधर वाली प्लेट पर नेगेटिव, इधर पॉजिटिव, इधर नेगेटिव, और इस तरीके से ये चार कैपेसिटर के तीन कैपेसिटर के सीरीज़ कॉम्बिनेशन की तरह बिहेव कर रहा है। C one, C two, C three, तीन कैपेसिटर का यहाँ पर सीरीज़ कॉम्बिनेशन है। तो कैपेसिटर्स को जब सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं तो हमें पता है कि उनकी कैपेसिटेंस, जो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस है वो कम हो जाती है। यहाँ पर तीनों कैपेसिटेंस इक्वल है, सी नोट की इक्वल है, तो तीन सी नोट को जब पैरेलली कंबाइन करते हैं तो सी नोट बाय थ्री इतनी हमको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस मिलती है। सो फर्स्ट वाले ऑप्शन का तो सी नोट बाय थ्री हो जाएगा। फिर सेकंड में कहा है the capacitance between S one and S four with S two shorted to S three. तो पहले हम चारों प्लेट्स बना लेते हैं, एस वन, एस टू, ये एस वन है, ये एस टू है, ये एस थ्री है और ये एस फोर है। इस तरीके से चारों प्लेट्स कनेक्ट कर रखी है। और फिर यहाँ ये कह रखा है कि जब हम एस वन एस फोर को तो बैटरी से कनेक्ट कर रहे हैं, एस टू और एस थ्री को शॉर्ट कर रहे हैं, इन दोनों को ऐसे शॉर्ट कर दिया। तो अब ये सिर्फ दो कैपेसिटर की तरह बिहेव कर रहा है जो सीरीज़ में कंबाइंड है। सो सी नोट इसकी कैपेसिटेंस है, सी नोट इसकी है, सो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस जो है वो सी नोट बाई टू हो जाएगी। ये भी बिल्कुल सिंपल था, इसमें भी कोई विशेष विचार करने जैसी बात नहीं थी। अब अपन सी इस आर वाले ऑप्शन पे विचार करते हैं, इसमें एस वन और एस थ्री के बीच में निकालनी है और एस टू एस फोर को शॉर्ट करना है। फिर से सोचते हैं कि चार प्लेट्स हैं, S one, S two, S three and S four. यहाँ पर हमें जो कैपेसिटेंस निकालनी है वो एस वन और एस थ्री के बीच में निकालनी है और एस टू एस फोर को शॉर्ट करना है। सो हमें एस वन और एस थ्री के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करनी है और एस टू और एस फोर को हम इस तरीके से शॉर्ट कर देते हैं। अगर हम इस डायग्राम को फिर से रीड्रॉ करें तो हम ये देख सकते हैं, जैसे ये वाली प्लेट पॉजिटिव चार्ज हो जाएगी, ये नेगेटिव हो जाएगी, फिर अगेन इसका दूसरा वाला टर्मिनल पॉजिटिव, इधर वाला नेगेटिव, ये वाला हिस्सा इसका पॉजिटिव और ये वाला नेगेटिव। तो यहाँ पर भी तीन कैपेसिटर्स है और किस तरीके से कनेक्ट कर रहे हुए हैं इस पर अपन फिर से डिस्कस करते हैं। जैसे फर्स्ट वाला जो कैपेसिटर है जिसको हम ये वाली प्लेट एस वन है, ये वाली एस टू है, फिर हम एस टू को रीड्रॉ करते हैं क्योंकि ये S2 दो कैपेसिटर के लिए कॉमन प्लेट की तरह बिहेव कर रही है। फिर S2 से S3 ये एक अगेन एक और दूसरा कैपेसिटर बन रहा है। फिर ये देख सकते हैं कि S2 जो है वो इस वायर के थ्रू S4 से कनेक्टेड है, तो वो भी हम देखेंगे। और फिर S3 के साथ जो है वो S4 कनेक्टेड है। सो हम एक बार सीरीज़ में S4 कनेक्ट करते हैं इसके साथ। S3 S3 प्लेट को भी दो बार ड्रॉ करना ड्रॉ करना पड़ेगा, ये दो कैपेसिटर के लिए कॉमन प्लेट की तरह बिहेव कर रही है। तो हमारे पास टोटल तीन कैपेसिटर हो गए, C one, C two, C three. फिर हमें जो कैपेसिटेंस निकालनी है वो सी वन, एस वन और एस थ्री के बीच में निकालनी है। एस वन और ये वाली जो प्लेट है एस थ्री, इन दोनों के बीच में हमें एक आइडियल बैटरी जोड़नी है इमेजिनरी। और फिर यहाँ एस टू और एस फोर को भी कनेक्ट कर रखा है। सो एस टू और एस फोर को भी हम कनेक्ट कर देते हैं, S two and S four को इस तरीके से, ठीक है। हम अब हम इसको वापस थोड़ा सा विचार करें तो हम ये देख रहे हैं कि बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल है उससे टोटल दो कैपेसिटर कनेक्टेड है। सो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से टोटल दो कैपेसिटर सी टू और सी थ्री कनेक्टेड है। और फिर सी टू और सी थ्री वापस अगेन आगे दोनों शॉर्ट किए हुए हैं, दोनों मिलाए हुए हैं। और फिर ये वाला जो टर्मिनल है, जो दोनों का ज्वाइन करा हुआ टर्मिनल है, ये फिर सी वन कैपेसिटर से कनेक्ट होता है और सी वन कैपेसिटर से होता हुआ ये बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल तक चला जाता है। सो सी वन कैपेसिटर से होता हुआ बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल तक चला जाता है। तो ये हम अब हम डायग्राम को थोड़ा इजी बनाने के बाद आसानी से देख पा रहे हैं कि सी वन और सी टू जो है वो पैरेलली कंबाइंड है। सो सी नोट और सी नोट का जो पैरेलल कॉम्बिनेशन होगा वो होगा C naught plus C naught which is two C naught. तो इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन तो टू सी नोट हो गया और ये सी नोट के साथ सीरीज़ में है। सो टू सी नोट और सी नोट को अगर हम सीरीज़ में कंबाइन करने वाले इक्विवेलेंट कैपेसिटर के फॉर्मूले से निकालें तो हमारे पास सी नोट की सी इक्विवेलेंट की जो वैल्यू आएगी वो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगी। इसको थोड़ा सोल्व कर लेते हैं, two C naught one plus two. So C equivalent हमारे पास आई two C naught divided by three. अब फोर्थ ऑप्शन देखिए, इसमें ये कह रखा है कि एस वन और एस टू को के बीच में हमको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालनी है। हमने चारों प्लेट्स यहाँ ड्रॉ करी है, हमें एस वन और एस टू के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालनी है, इसलिए हमने एस वन को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया और एस टू को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर रखा है। फिर ये कह रखा है कि एस थ्री को एस वन से शॉर्ट किया गया है, तो यहाँ हमने एस वन को एस थ्री से शॉर्ट कर रखा है। और फिर एस टू को एस फोर से शॉर्ट कर रखा है, तो हमने एस टू को एस फोर से शॉर्ट भी कर रखा है। और क्योंकि एस टू जो है वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है और ये दोनों शॉर्टेड है, तो दोनों बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड होंगे। फिर हमने इस डायग्राम को एक बार और रिड्रॉ किया, हमने एस वन एस टू और फिर एस टू कॉमन प्लेट की तरह बिहेव कर रही है इधर वाले कैपेसिटर और इधर वाले कैपेसिटर के लिए, तो हमने एस टू को रीड्रॉ करा, दो बार लिखा एस टू को, ऐसे इसी तरीके से एस थ्री को भी दो बार बनाया यहाँ पे, और इस तरीके से हमने तीन कैपेसिटर बना लिए C one C two C three.
और फिर ये देखिए कि S1 और S3 short कर रखे हैं तो हमने S1 और S3 को यहाँ पर शॉर्ट करा और दोनों शॉर्ट करने के बाद बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है तो ऊपर बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है। और इसी तरह से S2 और S4 connect कर रखे हैं तो हमने यहाँ पर S2 और S4 short किए और दोनों बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है तो नेगेटिव टर्मिनल से हमने इसको कनेक्ट किया। फिर आगे हम इसको एक बार और रीड्रॉ रीड्रॉ करते हैं ताकि हम इसमें सीरीज़ या पैरेलल कॉम्बिनेशन समझ पाएँ। सो यहाँ हमने क्या करा कि बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर बनाया और देखा कि पॉजिटिव टर्मिनल से कितने कैपेसिटर कनेक्टेड है तो एक बार सी वन कनेक्टेड है और इधर से सी टू और सी थ्री दोनों कनेक्टेड है। सो हमने बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल बनाया, सी वन इससे कनेक्ट किया और सी टू और सी थ्री दोनों पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। फिर हम नेगेटिव टर्मिनल से देखते हैं तो नेगेटिव टर्मिनल से सी वन भी कनेक्टेड है और सी थ्री भी कनेक्ट सी टू भी कनेक्टेड है। सो नेगेटिव से सी वन और सी टू को कनेक्ट किया और इस ओर से सी थ्री कनेक्टेड है, सो दूसरे वाले सिरे से सी थ्री को कनेक्ट किया। अब ये बिल्कुल सिंपल सा डायग्राम दिख रहा है, सिंपल सा पैरेलल कॉम्बिनेशन है। और जब तीनों पैरेलल में होते हैं कैपेसिटेंस में, कैपेसिटर में, तो हम तीनों को इस तरीके से जोड़ लेते हैं। सो हमारे पास जो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आएगा वो आएगा three C naught, that is it.